अदाब नाजरीन सियासा टीवी के बेहत कास प्रोग्राम हैदरबादी सितारे में मैं आप कमेजबान की भी जानी आप सभी का इस्सक्वाल करता हूँ दोस्तो वैसे हैदरबादी फिल्मों में आए दिन नए नए चेहरों की आमद होती रहती है लेकिन एक कास चेहरा जिन्होंने अपनी शिनाख बॉल्योट के नामवर अदाकार शारुख खान से मनसूप की और इन्होंने अलग-अलग तरह की किरदार उनी से रिलेटेट वही स्टाइल वही डेलॉग डिलिवरी वही अंदास को अपनाया और फिर लोगों के गिर्विद बने याने हम बात कर रहे हैं जूनियर शारुख के जूनियर शारुख ने वैसे तो बहुत सारी फिल्मों में अपनी अलग-अलग अदाकाराना सलाहियतों को पेश किया तो बरहल आज हमारे इस प्रोग्राम के लिए हमने इन्हें मदूग किया है जूनियर शारुख आपका बहुत-बहुत खेर मगदम कियाता है हमारे इस प्रोग्राम में असलाह अलेकूं नाजनीन शारुख खान मैं आपका दोस्त हैदरावादी सितारे में और मैं दिल की घहराईयों से बहुत-बहुत शुकर गुजार हूँ के आमेर साब का सियासर टीवी का और पहहां पर केविजानी साब का और यहां पर हमारे लिए इतना मान समान रखा है और हमें यहां उलाया है सबसे बड़ी बात है इंटर्वी के लिए उलाया है मेरी अम्बी जान कहती थी कोई भी दंदा चोटा या बड़ा नहीं होता है और धंदे से बड़ा कोई धरम नहीं होता है और वैसे हैदरावादी सितारे के जैसा और हैदरावादी सितारा कबाल हुए है क्या बात है तो देखा नाजरीन आपने शारुख का कमाल क्योंकि बहुत ही जबर्दस डियलॉग का स्टेज पर पर्फॉर्म करते हैं और मुक्तलिफ महफिलों में ये अपने डियलॉग के जरीए जान डाल देते हैं तो बहराल आपका बहुत-बहुत इस इस शारुख तो ये बताईए शारुख जूनियर शारुख जैसा आपका लखब पढ़ चुका है और पुरी इंडिस्ट्री जानती है फील्ड वाले जानते हैं लेकिन आपका हकी नाम क्या है सबसे पहले हमारे नाजरीन को बताईए मेरा हकी नाम है महमद अमजद अली और नाम से पाइचांच बनाई भी है और काफी लोगों में अच्छा इंपरोव ह्या कि आप बहुत अच्छी मेंगिरी करते हैं पूरी वाइस काफी करते हैं जैसे कि शारुख सापको सर्दी होने तक और जो है बखार आने तक और बखार से ठीक होने के बाद भाद भी उनकी आवास कैसी रेती, वो भी आवास की पूरी काफी करता हूँ. ये देखे, मैं पहली दफ़ा जब उस्कूल को जाता था, तो मेरे दोस्त बोलते थे, उस्कूल में कुछ शो वो रहते थे, तो मैंने तो ला रहे, शो देखके आके लोग करते थे एक्टिंग, तो मैं बोला, एक बार सरकस देखा था, अच्छा, तीवी सिरियल, शारुख का जो सरकस देखकर उसके बाद, वहां से सरकस में जो शारुखान की आवाज चार रही थी, वो एक मेले का सीन है, अरे, हम कुछ कर सकते हैं, तो बराबर करकर बताएए, अरे, आप क्या करें, अरे, अरे, नहीं, अरे, गल के लिए, लोग के सारे टिकेट को देदी हैं, लेकि उसकुल के टेम पे मेंग जाना चाता था, एक दिन ऐसा हो गया, की उसकुल छोड़के मैं शारुखान की पिछर देखने के लिए भागा, तो मेरी पहली पिछर थी शारुखान की देखने के लिए भागा था, तो वो पिल्म के लिए टिकेट लेकर जली-जली गया, sketches लाक लोग काफी पसंद करें दर में कितनी महभबत होती है तो वो सीन था शारुखान वाला तो हमारे एक पीचर को बहुत पसंद आ गया था वो बोले यह तो फुरी शावक की कौपी कर रहा है लोला से कैसे कर अरी कहां से निकार रहे हैं आप मेरे गले से निकार रहा है तो सुना कि देखो बर्सों कि याद के बाद मुझे जलगने लगा कि तुम मेरे से बाद किसी और की नहीं हो सकती है दरवादा खुलो शुनील बड़ा कम वक्त है वो किरन वोरत का समय निकलते जा रहा है पहली बार देख रही हो ना शर्मा रही होगी पगली हो कि तुए मेरी किरन अच्छा तो पहली फिल्म आपने डर देखी मैं समझता हूं आपकी उमर क्या रही होगी जब मैं था देखिये 15 साल का बच्चा था अच्छा थीक है 15 साल का था तो काफी लोग बोलते थे मैं कई फिल्मों में भी किया है बरहल मैं यह जाना चाह रहा था कि पंदरा साल से आपको इस मिमिक्री का शौक या फिर शारुखान से लगाओ बढ़ गया था जिसकी वज़ा से आप अमजद अली से शारुखान बन गया है जी तो मैं वो बार-बार में मेरे को पिच्छड देखना बहुत पसंद था और मैं अब एक दिन ऐसा आदमी बनूँगा बोलके चाहते हों कई लोग में कोफी करना चाहता हूं कई लोगो मुलते के शारुखान बात कराया कभी कवार लंडबन्ण से हीवर से फून आते को लोग मिलाके दिते सौह भी शारु गयाख करो कई लोगों के साथ ऐसा लगता है कि अनृ जान अगर की अ ने सो बने पर मीडेश बोलना है यार अभी पड़ान की शूट में पीजी हूं मुझे ऐसा लग रहा है एक एक दिन ऐसा हो गया कि मैं साम में बैठा हूं मुले एक जने अरे यार यार ये शारुख नहीं हो सकते यार नहीं हो सकते बले सोनी चैनल पर जा रहा था मैं इंटरेट्मेंट के लिए अे नु SARAH पराइबन था हूं मुलेन को अनु मलिक आानुमलिक ने कहां करें लिए जब छान हरा है तो लिए आ चुब मेरी इंट्री वहां पड़ती तो दिलवाली दुल निया की कर जाकेःiron पूरा कॉस्टिम्ष पुराज डिदेंस पुरा हुई था एक्षम गिटार जैस के लिए कुछ भी करेगा सोनी चैनल के लिए तो मैं चाहता हूं कि वहां पर आपने जो परफॉर्म किया था थोड़ा हमारे नाजरीन को बताईए यह किस साल की बात है 2009 की बात है नौ अच्छा नौ में आप सोनी टीवी के लिए गए थें इंटेंट के लिए कुछ भी करेगा 2009 में 13 सप्टमबर अच्छा एपिसोड टेलिकास हुआ था पहले सल्मान भाई की रिशूट हुई थी अच्छा फिर बाद में हम लोग को बुलाया अंदर अच्छा सल्मान भाई की जब फर्स्ट पिचर आई की ना दबंग जी बुले भाईजान के विशूट के ब अच्छा तो फरा जी और अनुम अलीक आपकी आवास से मुतासिर हुए और आपका गिटब भी पूरा बिल्कुल कॉस्ट्म वगरा बिल्कुल अलग सथा बिल्कुल शारुक की तरह अच्छा लगता नहीं था कि यह कोई अमजद है आम आदमी अच्छा तो उन लोग को भी बोले थे पिर बाद में बोले कि हनुजी अमजद भाई अमजद भाई आप तो यह करते हैं वो लें साथ में जो गया था दिलवाले दुलरियां के पर प्रवर्विंस के लिए तो फराजी की खायश थी वहाँ पर हूं शंती हों पिचर के लिए जब वो पराजी कर रहे थे हैं यह डेलक्स उनके परिशान हैं वो एक चुटकी संदूर की खेमत तुम क्या जानों फीरह बैश्पां हो मुश्पां हर यज़ पुश्पां हर उरक की सरका खाव होता है एक चुटकी संदूर हर सौगद के सरका साथ होता है हमारे फिल्मों के कानी से हट खर है एक मेरे तुम्हें पाने की कोशिश की हर जर्रे जर्रे ने मुझे तुमसे मिलाने की शादिश की कहते हैं किजी चीज को दिल से चाओ तो पुरी काइनार तुमसे मिलाने की शादिश में लग जाती है आज इस बात का ये है, हैदराबादी सितारों में, केवी जानी से मिलाने की इशादिश में लगए है. तो शारुख हमें ये बताईए कि जब आपने सोने चैनल के लिए दिलवाले दुनानिया ले जाएंगे का वो डैलॉग जो इंटेंटेंट्मेंट के लिए कुछ भी करेगा, इस शो के लिए आपने तैयार किया था, वो हमारे नादरीन को लिए जरूर सुनाएं. बिल्कुल. वे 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 तुमारी ये मजाल कि हमारी सिमरीन को पका कर लेके जाने के लिए? ने महुझी, ने. भागा तो परहों से जाता है लेकिन अपनों से नहीं. भाग कर जाएं तो पुरी जिन्देगी का जाएं. ये हमारे बड़े बुजरुक है, पाल पोचकर बढ़ा करते हैं. उसमें काजल जी की भी आवास थी. हमरे इश्पुली साफ की दो हो गए. राच, राच मैने का तरू तुम्हें यासे ले चलो. हमारे प्यार को समिनने वाला कोई नहीं है. राच. नई सिम्रिन, भागा तो परहों से जाता है लेकिन अपनों से ने. रूने का इस्टाल दी. भागा तो परहों से जाता है लेकिन अपनों से ने. नई सिम्रिन, ये पूरी जिन्देगी हमें पाल पोचकर बढ़ा करते हैं. इन से भाग कर भी जाये तो गाच है. जब तक मेर हाथ तुमारे हाथ में नहीं देंगे पहुची में मेरा हाथ तुमारे हाथ में देंगे तो जब यहां से हम जाएंगे भाग कर पूरी जिन्देगी कहा जाएगे क्योंकि हम भाग नहीं सकते इसे नहीं इड़ा लगता तो फराजी का रेक्ट अलग हो गया फिर उसके बाद एक अजीब सा इमोशनल हो गया मैं एक हंदुस्तानी लड़का हूँ जैसे कि आप सब लोग का दिल जीतने के लिए मैं एक हंदुस्तानी लड़का हूँ मैं आप सब लोग का दिल जीतने के लिए मुझे बाफ कर दे रहा है चुटकी बड़ी बाफ क्योंकि तुम्हारे बिला और आपके प्यार को मैंने दिल दुखाया क्योंकि प्यार करने वालों को समझ सकते लेकिन प्यार की खिमत को नहीं समझ सकते हैं अब मैं और जी एक सिकंड भी नहीं रुकूंगा आपके कहने पर भी क्योंकि मैं एक हंदुस्तानी लड़का हूँ मैं आप सुभी लोग का दिल जीत कर जाओगा क्या बात दवर्दस दवर्दस अच्छा एक बात है शारूख जितने रियालिटी शोज हम जो देखते हैं जिस तरह आपने इंटरेंटमेंट के लिए कुछ भी करेगा इसमें आपने हिस्सा लिया तो क्या एक आर्टिस्ट की लाइफ में इस तरह के शो में परफॉर्म करन करने से उसको फाइदा होता है या फिर उसकी लाइफ में कुछ चेंजस आते हैं ऐसे टीवी सीरियल में काम करने से बहुत सारे शो मिलते हैं और बलते सो आप अब थोड़ी समझी आप जैसा के काम बढ़ता ही जाता है अच्छा तो और शूटिंग्स बगारा हाँ बिलकु सीरियल में भी आपको मौका मिलता है फिल्म में भी मौका मिलता है इस तरह से सही बात है तो मैं यही जाना चाहरा था कि को कि एक आर्टिस्ट को अगर नैशनल लेवल के टेलिविजन पर परफॉर्म करने का मौका मिल जाए तो बहुत सारे इवेंट कंपनी जुड़ जाते हैं तो आपके साथ भी ऐसा हुआ है बिल्कुल बिल्कुल हुआ है मैनीजर्स कोई अपने कोहला आता है बुलते हैं आपके लिए काम है एक बार तो मेरे को मजाख करें जैसा लिखा आचा तो इंडिया गॉट टाइलेंट में बुलाया था अच्छा तो इंटेंटेंट के के लिए कुछ भी करेगा के बाद पिर आपको इंडिया गॉट्स टैलेंट के लिए भी ऑफर होगा तो फिर आप महां पर भी गया है वहां पर गया था तो वहां पर क्या हुआ फाइनल में नहीं आए बड़ ऐसे लेकिन आपको मौका तो मिला था मौका मिला आडिशन देन करना था वही सीन करवाने के लिए बुलाए थे जैसे के राम जाने मूभी आई थी शारुखान की तो राम जाने वाला डैलक के लिए वह लोग बुलाए थे अच्छा तो बहु बले कि भाई आप फुल एक आदमी हो तो आपके साथ में सारे चार्ट 25-30 कुछ लोग होंगे थे द्यांस का शोगा सुब कि अलग-अलग कला हो थी है ड्याट गोटालेट में आपको तो पताई है तो में वाँ गया तो बुले कि भाई आप अकेले होगे कैसे करोगे अरे यार यार शारुखान पुले राम जाने की एक्टिंग करेंगे वह एक सांस वाला डैलक था तो तो एक सांस वाला डेलग ठाउंगा मैं आपको बता उओगा डैलग तर मैं आपको बता होगा है किया सान लिखन अथर लोग पट्रवकर में आपक अपन के लिए करता है ए बेला अबंदर को बट प्रकरता है एक यह वंदरिया देके लिए जाला अपन को बन होए है तो यह वाला था तो अब दोसके बाद वसी एमोशनल चेंज हो गया वहां से कुछ फिर दर लेकर आए रहा है रहा है शारुखान अपगड़े गया अंदर मार खारा अब करें हैं कैको यह अब करें है खेंड़ी तूल मत बाम फुले नहींड़ी तूलफोर चुड़े उस Tea यह अज़ोड़ें है आप नौन का श्णाशन हागण है अथाचिक फल्गो छाधा करें आघान मों को करें दोससों आइ हूस्ट इपर शाहण को कि अनको अब नियुक्त कलातीव ऐफ दूत के माफ़े राम जानरे साला एक राम जानरे मरेगा तो दूसरा पैदाने होगा कए को पिर उसके ऐा फांसी फांसी वाला डेल्ले ज़folg कि उसक्ते होती है शारूखान साब को वहां का पूत ens destructive होता है तो वह बुत काफी पसंड्रे बुर्लक अरे छाह रुखांर जिए और रा या तो शारूख कि कर रहा है कि बुले है कर गरेखाओ अजली ए ए ए ए ए ए वह बोट दल लेखता रहे ए पॉटको बचारे आपने बहुत भुट को दरता है रहे ए आपने को नहीं हो दो जाता है रहे ए ए ए ए ए इस अलापन बेख को देरे एक जोड़े रहे एए इस आपने वारे इस बुद्ध को आप इंडिया गौड टैलेंट में भी आए और इंटेंटमेंट के लिए कुछ भी करेगा दोनो दोनो चैनल दोनो शो थोजरा अपने प्रिफॉर्म किया ञड्री और अज़ competitor को आपमके सब्सक्राइब 2011 2011 में किया था वो टेली वेजन से पोनाया था विल्कल वहां से तो मैंने सोच आगे अभी अब जो सवाल करें उस सवाल का जवाब भी आपको मैं बता रहा हूं बिल्कुल सभी बात है तो बेरहल थोड़ा सा यहां पर मैं आपनों को रोकना चाहूंगा तो नाजरीन आप कहीं जाएगा नहीं मिलते हैं एक मुक्तोसर से वक्वे के बाद नाजरीन सियासत टीवी की ताज़तरीन खबरें, मुशायरे, मजभी प्रोग्राम्स और दीगर तफरीर प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारा मुबाईल आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं इसके अलावा यूट्यूब और फेस्बुक पर आप सियासत टीवी का रास्ट टलिकाज भी देख सकते हैं यूट्यूब पर सियासत टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताके नए वीडियो आप तक फौरी तोर पर पहुँच चेगें वक्फे के बाद आप सभी का हम खेर मखदम करते हैं हैदरबादी सितारे प्रोगाम में आज हम बात कर रहे हैं हैदरबाद के जूनियर शारुक याने महम्मद अमजद इली से शुरुआत में आपने बहुत सारे फिल्मों के डियालोग भी सुनाए और शारुक की बहुत अच्छी मिमिकरी भी की एक बात है शारुक के आपके साथ टैग लग जाता है कि बहुत अच्छी करते हैं तो इससे आपको जो फाइदे हासल हुए है उस बारे में हमारे नाजर खान की मिमिकरी आप करते हैं तो आपने देखा था पहली दफ़ा चो कॉल किया था मैं आपके साथ में एटेल में किया था जा जा एटेल कंपनी के लिए और आपका बहुत सपोर्ट था वहां पर आपका बहुत शुकर गुजार हुँ मैं हमेशा हर वक्त आप स्टेट शो पर भी बिल्कुल स्टेशा अब एक शो किया था मैं आपके साथ सियासत हां सियासत शौपिंग धूम खा शियासत फंगामा शो हंगामा सबसे बड़ा शो था वो हैंधरबादी इंडेस्टी के हम बात करें तो किनका सपोर्ट आपके साथ बहुत ज्यादा रहा मेरा सपोर् आपना डैलक सुना हो यारो मुझे तो मैं एक बार कंगी कर रहा था वह ज्यादा कंगी करने की बालों के आदथ ती ओकू शारुखान की फिलिम आई थी न तो उसको देखना कंगी करना तो मैं जो ठीक है अजीद नासर साफ देखे मेरे को देखकर बोले मिया तुम शारुख शारुखान बोलता तो कैसा बोलता कंगी ले लोगे कौन सी फिल्म थी वहा एफ-एम मोवी थी अच्छा एफ-एम में पहली मरतबा आपको मौखा मिला तो मैं नहीं वाला डैलक सुना हो ले शारुखान किस तरीखे से कंगी बेचता अजीद नासर साफ मेरे को एक डैलक द है पंद्रा उपे कातीन है मैं आपको चार देना चाहरा हूं मामा बोले किया बोले के कंगी करो वुरा थे तरह नहीं हब डर गया था एक दम श्रीएस में और अग्दम चमक यहां बेरे को डारा रहे औरे मैं क्या जादा बोल जिया गया मैं परेशान होगा मामा बोले फिर अपने अल्टाप भाई जैसे पूरे इंडश्टी के मैं सबसे जादा तो गुलुदादा आप लोग को बहुत सपोर्ट करते हैं गुलुदादा का भी मैं बहुत शुकर गुजार हूँ गुलुदादा ने कही बार उनके शारुफ के वीडियो में किया हूए इमिजटली कॉल किये थे उनके आरियन खान रियक्ट्व वीडियो क्या था भी अच्छा तो इमिजटली फोर्ण आप वैसे तक खर सोशल मीडिया की बात हम आगे करेंगे हमें ये बताईए कि आपने कलर फोटू में भी काफी लेंदी करेक्टर निभाया था शारुख वाला जो लोगों ने काफी पसंद किया उस बारे में बताईए क्योंकि ये पूना में भी हमने शूट की थी शायद उस फिल्म में मैं भी था आपको याद आता हो तो बिल्कुल याद है मेरे को उस तेम पे शूटिंग चर रही थी तो आप मेरे को बोल रहे थे अवे शारुख क मेरे का बने मेरे को बहुत ओल्कुल थे आप भी का पड़ी मा होकी मर रही है मेरा लंग्ड़ावाब नाओं के लिए तड़व रहा है मेरी बिद्वा भएंचादी नचाने के लिए फिर से तड़व रही है वो एक डेलग था आफिस में बढ़े खुद आपकी लिए वो एक डेलग है आप लोग आप लोग आफिस में बढ़ते हैं वहाँ पर इन्थी फिर आता है श्रारुखान का 20 में आके वल्दार डौन अपने दोस्तों कहाल पूछे ना पूछे मगर खुदूसर की आफिस की आपी पर नहीं मरता है एक चांस जेदो मुझे एक चांस जेदो सेर लेकिन बहुत अच्छा आपने उस फिल्म में प्रफॉर्म किया था ले एक बात है शारुख आपको एक फिल्म मिली थी जो उन्फॉचनिटी वह रिलीज नहीं हो पाई बहुत बड़ा लेंटी करेक्ट हमारे नाजरीन को हम बता दें कि परदे के पीछे अजीज नासर साथ की ही फिल्म थी काफी जबरदस उसमें रोल था और शारुख ने बहतरीन परफॉर्म किया था वह फिल्म रिलीज हो नहीं पाई अगर वह फिल्म रिलीज होती तो शायद और बड़े-बड़े करेक्ट की तो लेकर गए है वो अजीज नासर साब का मैं बहुत शुकर गुजार हूँ क्योंकि सेर ने में बार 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 बोले थे ये मिया ये क्यारेक्टर को ऐसा करना जो डैलक बलते की हम जा रहे थे गवा का सीन था उसके साथ और आपके भी साथ आपका एक सीन था तो आप डरन अब आपके आपने आप इसलिए बता रहे हैं बिल्कुल काफी मेंद किया आप बहुत मैं आप सोभी का शुकर गुजार हूँ जो आप लोगों ने मुझे आपसे देखकर जानी भाई से भी देखकर मैं एक चीज सिखा हूँ जानी भाई पहले पूच बोलते हैं आगे वा जो बुर रहा है वो वो सीखो बोले तो आगे वाले से सीखना जानी भाई से मैं सीखा हूँ जानी भाई का वो डैलेक है मैं सीखता हूँ देखो मिया आगे वाले की बात पहले दिमाग में बिठाओ क्या बोल रहा है तो मैं बोला जानी भाई हाँ काफी जानी भाई सीनिय है और काफी गुलूदादा के भी आफ सीनियर है काफी लोगों से मैंने आपकी तारीफ सुनते रही है केवी जानी भाई मैंने केवी जानी भाई से अपसे नहीं 15 साल से मिलकर चुका हूँ बिलकुल बिलकुल लेकिन अब ये शो हमारे नाम हो क्या हो जाएगा लेकिन बात कर केरियर चलता रहे जाए अगर खुदाना खास्ता शारुख खान इंडिस्टी से गाइब तो फिर ये भी शारुख गाइब हो जाएगा या फिर कुछ और नई चबी के साथ आप इंडिस्टी में दाखिल होंगे या फिर दूसरा एक्ट लेकर आएंगे नहीं नहीं पर खुति नहीं होने वाला है कुछ नहीं चीज ले कर आओंगा हमें अपने सपर नहीं नहीं चीज़िए अबू bureaucण natural क अप जो लोग काफी पसंद नियुए दोएप बनाई बनाई धुकर लोगों की अच्शे एकई आरवू बहुकरन लोगों की जो है अब आप चैनल भी खाइम कर चुके हैं बिल्कुल एसर के हैं है अच्छा उसके दरी आप वीडियो बनाते हैं वीडियो बना रहा हूं तो लोगों को पसंद आया काफी बोल रहे हैं के भाई कुछ अपनी कला है हैदराबाद की लेकर रहा हूं तो मैंने एक कॉंसप लिखा ह है और एक कॉंसपटा ता बाबा का जिसमें बाबा आजकल लोगों से घर का सोदा मंगाए से थे को दूआ पढ़ना इसको बाबा लाल परी का साया हो गया वलके लारा या आगे वाला उसको लाल परी का साया हो गया मिलते की बाबा जो है पहले नीमो निच्छड़के तो वो चीज का कौन सब्सक्राइब बनाए अच्छा मतलब आप इस चैनल पे बहुत सारा कंटेंट लेके आएंगे अब शारोख वाला नहीं रहेगा बिलकुल आप अपने तौर पे जो वाक्यात होते हैं तो एक वाक्यात का जो मैं लिखा हूं तो छोटा सा खारी इतना ही ज्यादा नहीं नहीं ये तो खर हमारे नादरीन को हम बता देंगे क्योंकि आपने जिकर कर चुके हैं कि भई आपका एक चैनल है उसका नाम बता दीजिए तो हमारे नादरीन सर्च कर लेंगे और फिर आपके वो वीडियो भी जरूर देखेंगे मेरा जो चैनल है है हैधर अचा ये बताओ चारो के देखिए हैदरबाद में तो बहुत सारे यूटूब चैनल्स हो गया है तो उसमें आपका ये जो चैनल है वो किस तरह का content पेश करता है comedy या serious या फिर tragedy या फिर horror किस टाइप का concept आप पेश करते हैं या फिर content लेकर आते हैं बिल्कुल आप बुले आप बहुत अच्छी बात बुले ये content हमारा जो है एक message है लोगों के लिए message वाला content आप पेश करते हैं मैसेज वाला content पेश करता हूँ आजकल जो है बच्चे शादिया होने के बात अपने मावाब के जुन्दम सितम रहें वो message की तरह है message ही बता रहा हूँ वो concept लिखास वह भी आया है नहीं अच्छा आप खुद लिखते हैं मैं रात में बैटकर हमारे मिंसर से लिखाने लगवाता हूँ अच्छा तो मतलब यह के आप अपनी बीवी को भी काम पे लगा दिये हैं भाबी जी को नहीं वैसा नहीं होता है कभी आए परे फिरी हें रहते हैं अच्छा ओकै तो वो लिखती हैं आप बोलते हैं बिल्कुल वो मैं एक सेन नुमेरं हमरा ऐसा है और दो शूटिंग अलग है इंदो零ूटिंग तो भcorlight थीक ए ठीक है ठोड़ी अप घर बेटें वहलेब तो कर लेगे घुन के भी महिष्ए लिए बस घड़ से बाहर निकलते होज़ बेठा बावा को इतना जलुम करता जलुम करता है तो बाप सेंदे और भाद मारतेवें लेके जाते घड़नी घर से बाहर अरे बस बस बैटे बस क्यों बहें मेरे बावा को यहां तक ही मारा तू तुछ तो पूरा डेलिस्के बाहर तक मारते में ले जा रहा है लेकिन एक चीज है कि आप ने शहबास खान के साथ यूटुब चैनल में फिर शारुक के साथ अधरबाट डायरी में अलग अलग चैनल में भी आप काम कर चुके हैं तो उस बारे में हमें जरूर बताईए वो जो वीडियो थे वो आपका जो तज अच्छे डारेक्टर भी है यूटूब के बहुती भैतरीन कॉंसर्प लेकर आते हैं वो कॉंसर्प ऐसा था शहबास खान जब मेरे को पहली बार बुलाए थे तो मैं पहली बार उनके पास गया उसमें भी आप शारुक खान बने हुए थे शारुक खान का डेलक वो गैशन से friendly नि बहुत के दिवागए तो करने होरे मिन मा बात करें कि मिन माम भुरा तेए ऑ्क माहर है उन्हें टेल है मेरा था शारुक खान के अंदाज में तुमें टैलक मार नहीं क्या तो बोले कौन सब़ह है आपका करना बन तो शहबास खान के साथ काम करने में बड़ा मज़ा आता है और शहबास खान के जैसा आप मैं कोई आदमी नहीं देखा आस तर ही रहा है बिल्कुल उनकी जबान उनकी लेंगवेज उनके काम करने में मज़ा उनकी सलियत बहुत मसा आता है काम करने में और मैंने कम से कम बहुत आरदस वीडियो तो किया है उनके अपिसोड में जब भी काम करता हूं तबरभाई के साथ और आप भी थे उस बिल्कुल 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 सभी बात है अब एक वीडियो आप हम साथ किये थे श्रेबास खान के चैलल पर और फिर आपने शारुक के सा लना दाख भी काम किया है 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 तो वह उस बारे में कर सकते हैं यह कर सकते है यह आपकर इस लेकिन एक बात है चारुक जब आपको फिल्म में हो या फिर यूटूब के वीडियो में हो शारोख खान के तौर पर ही पेश किया गया तो क्या आप शारोख खान के अलावा भी कोई और करेक्टर निभा सकते हैं वीडियो में हो या फिल्म में अगर मौका मिल जाये तो हाँ बिल्कुल निभा सकते है है, हैधराबादी फेल्चर में भी लिवा सकते हैं, क्योंकि हमने पहले किया ना, क्या आ यारो, बोलते ही, आपने देखा होगा वीडियो, पाइलेट्स वाला, शहबास खन के वीडियो में, अच्छा, और अल्रेडी अपने हैधराबाद मुवी में भी किया हूं है, लेकिन ह पर सब्सक्राइब के साथ है, हाथ वह भाई है, फैसा क्यारेक्टर को पाइसा थैटस परकार को चेंज करो बोलते हैं, एक शिन में अपने दाइलक को साथ हैदराबादी केल्चर में भी बोल दूँगा मैं तो हर क्यारेक्टर कर सकता हूं अब वो लोग की फरमाईश होती है कि शारुक की मेमी गिरी में करें बड़ा अच्छा लगता है मैं इनको बोला भी एक बार अपनी लेंग में गड़तों भाई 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 जरा शारुक के स्टायल में ये क्या है बने तो जरा अलग दिखिया थालूप में सभी बाल अच्छा ये बताईए कि आने वाले वक्तों में आप आप अपने चैनल पर ही फोकस कर रहे हैं या पिर के लिए और बहुत सारे एवेंट भी करता है ना ओपनिंग सर्यमनी जह पे और भी होती है Dreem töप वह पर भी आप अपनी दुकान चला लेते हैं और लगों का जमघटा हो जाता है और फिर आप अपनी मिमिकरी से लोगों को ल्बहते हैं और दिल जीत tämä कि यह तो बहुत पहले तो मेरे तो ऐंकर ये बाले में मालूमी नहीं था. जब से मैं सिखा ओं, आप ही की सिखा हूं, ये जो कुछ को कर रहा हूं तो फिलो का खच्त अप आंकर एंकर इंगर मेरे को मेरे अचा ही बात नहीं है। क्योंकि में आप जब-जाता निख दें में देखता था जानी भाई ऐसे एंकरिंग, एम प्रो लोग को कैसा करते हैं और उनको इंटेटेटमेंट कैसे करते हैं, तो एक बार मैंने माडवडी फंचन में भी किये थे अपन, उंची उड़ान, और कर। आपके साथ माड़ बाड़ी फंचन भी किया था तो बोले जाएंगे जाने माड़ी कुछ अपना एक मुखाम बना तो मैंने किया हुआ आज मुखाम बना लिया अच्छी बात है तो वो अपनी रोजी रोटी चलती है उससे वाइंकरिंग टीयार भी लोग की बढ़ा के देते यह फूड़ा सा फॉबलिक शोगरते किसका भी होता है तो टीयार भी चाहे कोईझ हो हर अदमी कविंख़ toaster है नहीं हमारा हुआ हमारी डेडा वाकि Cap लो वाकिलो की लोग कैसे करते अल्ला ताला न जो है ऐड़ से रिक्ष भी जता है तो रिक्स को नहीं चूरते ये तो common ह हमारा चलते रहे तारिक से सब्सक्राइब क्योंकि बार बार रोजाना तो फिल्में नहीं बनती ना वीडियो से यार होते हैं तो रोजगार के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है आप जानते हैं वह चीज बेशक तभी तो आप एंग्रिंग से जुड़ गए हैं और उपनिंग सेर्मेनी में धुम मचाते हैं और एक रंग जमा देते हैं तो बरहाल आप यूँ ही काम करते रहें और लोगों का दिल बहलाते रहें एंटेंडर्मिन्ट की दुनिया से जुड़े रहें हमारी तो यही ने काहिशात आपके साथ हैं बरहाल आप आए इतना खिमत की वक्त दिया बहुत बहुत शुक्रिया शारूख चलते चलते कोई एक मशूर डैलोग शारूख खान का हमारे नादरिन को जरूर सुना है राज मुस्से कहने लगी क Buddhist कह Llachokत तो मुने काया के यार ठायар क किमाल की बात के मुच्छा बंगा बिले बोने के Erfahr towards तोव रहिए है आज बॉबिन चीक परटी पर जाना कड़ेगा? अरहे नहीं है मैंने घाया ताइक का भूबन की परणी पर हैं? बल्लों के गड़ने डलाइ? कई बदे सुनु होए हमारी मंजिल हैं हुमारी रास्तिक रहती है राच अकर यह तुझे प्यार करती है तो चार ख़दम के बार पलट कर देखेगी पलट पलट अरे यार मैं तो मज़ाग कर रहा था तुम इतनी सीरिस होगी तो नाजरीन आज के लिए इतना ही ऐसे ही सितारों के साथ आपकी और हमारी मुलाखात होगी हैदरबादी सितारे प्रोग्राम में आप अपने दोस्त और होस्त के बेजाने को अजाज़त दें अल्लहाफिस अबाल कि लाफिस अद गात्रिवेश वें ऊिस्काल कि लाफिव लाफिस इसकाल अबादी से की की से इव... अप 58 अपते आएाटेजियum को प्राभयों को ने वे जो जहां मन्गाते रख़ια नज़ चाहली स्कुनपरch ल चाहली से चाहलीं प्राज। प्राजेंडेंΟ डिय हो चाहली दो भालो dressed तो घय हमा दे शार्ण के ज़ी शोlles भालो Pink